दोस्तो नमस्कार आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे दोस्तो आज किस वीडियो में आपको मचलियों के भोजन से सम्मंदित जानकारी देंगे आज किस वीडियो में हम आपको यह भी पताएंगे कि कितने तरीकों से आप मचलियों को भोजन खिला सकते हैं कौन सा तरीका मचलियों को भोजन देने का सबसे अच्छा है कौन से तरीके से मचलिया भोजन करके सबसे अच्छा बढ़वार लेती है और किस समय हमें किस तरीके से मचलियों को भोजन देना चाहिए दोस्तों मचलियों को भोजन कराने के दो तिन तरीके होते हैं और उन्हे ह topics के पैपने करता है कि आप किस इस्तेमाल कर हैं जैसे हम मेड़् पीड होता है जिसे आप घर पर बना कर मचलियों को भोजन देते हैं और इक वाली फीड आती है जिसमें एक फ्लोटिंग फीड होता है और दूसरा सिंकिंग फीड होता है तो आप अगर फ्लोटिंग फीड का इस्तमाल करते हैं तो आप डायरेक्ट तलाब में उसे चिर्काव करते हैं जो पानी को पर फ्लोट करता है और सिंकिंग फीड का इस्तमाल करत तो आप उसे तलाब के किनारे बना सकते हैं, होमेट फीट की हम बात कर रहे हैं, जिसमें राइस ब्रांज सर्चों की खली, गुर और मिन्रल मिक्षर यह समिला कर जो आप फीट बनाते हैं, वो तलाब के किनारे भी बना सकते हैं, यह एक पहला तरीका है, और यह आप ड्रॉम कर रहे हैं हमारे देश में चिनारे बनारे कर सामय से फिर इस तरीख कर देते हैं यह फिर को कहाती है趣 तब भी आप सरसों की खली का चिल्काओं करेंगे वो तो तलाब में मिक्स हो जाएगी तलाब के पानी में लेकिन उसमें अगर आप मकई का दर्रा मिलाएं है या गेहूं का या चावल का या राइस बरांग ये सब जो भी चीजे होंगी वो नीचे जाकर डली में बैठ जाती तो यह एक तरीका है मज़ियू को भूजन दने का जिसमें बहुत अधिक मज़िया पूरी तरही नहीं कर पाती है यान की जितना मज़ियकों चाहिए उतना भूजन पानी करते हैं डिर्रेक्ट तलाब में चिर्काओं करने से दूस्तों यहों गया पहला तरीका है ऻिस जब भी आप बैग फीडिंग कराते हैं तो मचलियों को जितनी जरूरत होती है मचलिया उतनी भोजन करती हैं अपने जरूरत के अनुसार इसमें क्या होता है कि भोजन बहुत ही अच्छे से मचलिया खाती है और भोजन का बढवादी भी नहीं होता है भोजन बढवाद नहीं होता है दोस्तो यह हो गया दूसरा तरीका मचलियों को भोजन खिलाने का बैग फीडिंग पहला तरीका चिरकाओ करके बहुत सारे लोग खिलाते हैं दूसरा तरीका ह लट्डू के तरह हैं और उसे आप तालाब में किसी टब में रखकर चोल सकते हैं या किसी बाल्टी में रखकर आप बीच में ले जाकर छोल सकते हैं कि साइड-साइड नहीं? सब अगाकर चोल सकते हैं यानि कि राइस-बॉनच neverthis ughड़ी सब इस अAAAAAAAA तो मचलिया उसे अपने अनुसार से खा लेती है तो यह सब कुछ तरीके हुए मचलियों को भोजन खिलाने का अगर आप फ्लोटिंग फीट का इस्तमाल करते हैं तो आप जैसे खिला रहे हैं वैसे ही खिलाए और अगर आप सिंकिंग फीट कि लाते हैं ठंडी के दिनों में के नीचे तो उसे मचलिया खा लेती है ठंडी के दिनों के लिए सबसे अच्छा हमारा है भाइक फीडिंग लिए मंचलियों को भोजने खिला सकते हैं ऐसे उस तरीकों का carry आप मचलियोंगों अच्छे तरीके scar01 को माना जाता है दोस्तों आसा करते हैं एक छोटी सी जनकारी मच्छियों को भोजन किलाने के तरीकों के बारे में यह जनकारी आपको अच्छी लगी होगी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी और वीडियो को लाइक कर दीजी